नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे avascular necrosis of the femoral head. ये सेकेंड पार्ट है हमारे सीरीज का on avascular necrosis of femoral head. तो हमने आपको कॉजेस बता दिए थे, इन्वेस्टिगेशंस बता दिए थे प्रीवियस एपिसोड में, प्रोग्नोस्टिक इंडिकेटर बता दिए थे। अगर आपने मिस किया है तो प्रीवियस एपिसोड ज़रूर देखिए। तो ट्रीटमेंट क्या है इसकी? तो अगर तो पेशेंट बहुत अर्ली आता है और कोलैप्स नहीं हुआ है हेड का, बट क्रेसेंट साइन है और नेक्रोटिक एरिया दिख रहा है एमआरआई पे, तो एडवोकेट करते हैं कि एक कोर डिकम्प्रेशन प्रोसीजर किया जाए, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो। इसमें पेशेंट को ऑपरेशन थिएटर में लेते हैं, छोटा सा स्किन इंसिशन करते हैं और फिर जिस एरिया में आपको डिफेक्ट लग रहा है नेक्रोज बोन का, वहाँ एम करके एक गाइड वायर डालते हैं। ये यूजुअली एंटीरियर और superior area of the femoral head में होता है। फिर इसको रीम करते हैं एक्सपेंडेबल रीमर से। रीमर अंदर तक जाता है, फिर उसके फिन खुलते हैं और इसे घुमाते हैं। फिर इसमें तीन चार चीजें कर सकते हैं, या तो आप बोन ग्राफ्ट भर सकते हो, या तो आप वैस्कुलराइज्ड फिबुला ग्राफ्ट कर ले सकते हो, जैसे यहाँ दिखा रहे हैं। फिबुला बोन नीचे से निकालते हैं ब्लड सप्लाई के साथ और उसे ब्लड सप्लाई रिस्टोर करते हैं उसको अंदर डालने के बाद, तो ये लाइव ग्राफ्ट होता है। कई लोग बोन मैरो ट्रांसप्लांट करते हैं, कई लोग स्टेम सेल यूज करते हैं और अर्ली स्टेज में इसका रिजल्ट फिर भी ठीक है, लेट स्टेज में ये काम नहीं करता। पहले कई लोग मसल पेडिकल ग्राफ्ट करते थे, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। एक बोन का हिस्सा लेते थे विद द अटैच्ड मसल, उसे हिप जॉइंट से निकाल के आगे के हिस्से में डाल देते थे विद द होप कि जब वो हड्डी ज्वाइन हो जाए तो वहां से ब्लड सप्लाई आहिस्ते आहिस्ते फिमोरल हेड को मिले, लेकिन ये भी आजकल नहीं किया जाता। तीसरा सर्जिकल प्रोसीजर जो है वो टोटल हिप आर्थ्रोप्लास्टी है। ये स्टेज थ्री या फोर में किया जाता है जब पेशेंट को बहुत पेन हो और वो डे टू डे एक्टिविटी नहीं कर सकता। तो इसमें हम पेल्विक साइड में कप डाल देते हैं और फीमर का हेड रिप्लेस कर देते हैं, जैसे कि आप इस सर्जरी में देख सकते हो।
तो इसमें बेरिंग्स या लाइनिंग इंपॉर्टेंट होती है। यंग पेशेंट्स में हम सिरामिक ऑन सिरामिक लाइनर डालते हैं या सिरामिक ऑन पॉलीएथिलीन लाइनर डालते हैं। टोटल हिप रिप्लेसमेंट 20-22 साल चल सकता है, उसके बाद हमें इसे फिर से चेंज करना पड़ता है और इसकी लाइफ भी फिर 15-20 साल आगे चल सकती है। तो आजकल टोटल हिप रिप्लेसमेंट में भी कई वैरायटीज आई है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो ये हो गया सर्जिकल ट्रीटमेंट। मैं अपने पर्सनल प्रैक्टिस में core decompression, musclepediclegrafting वगैरह नहीं करता हूँ। हम पेशेंट को समझाते हैं कि ये जो डेड हिस्सा है बोन का, ये नेचुरली भी रिवैस्कुलराइज हो जाता है ओवर टू इयर्स, दो साल के अंदर। तो इस दो साल में हमें क्या करना है? इस दो साल में हमें उस हिप पे ज़्यादा लोडिंग या वजन नहीं देना है। पेशेंट को अपना हिप केयरफुली यूज़ करना है। और एक प्रकार के ड्रग्स है जिसे बाइफॉस्फोनेट्स कहते हैं, ये हम दो साल तक पेशेंट्स को देते हैं। जैसे कि टैबलेट हो गया एलेंड्रोनेट, ये हफ्ते हफ्ते संडे के संडे पेशेंट लेता है दो साल तक। कैल्शियम डी थ्री हम सप्लीमेंट करते हैं, इससे बोन कोलैप्स रुक जाता है और ये हेल्प करता है हेड का शेप मेंटेन रखने में और जल्दी हीलिंग हो जाती है। इसके बावजूद हम एक्सेलरेट करने के लिए zoledronic acid 5 milligram intravenous drip देते हैं। पहले हम साल में एक बार देते थे, आजकल हम साल में दो बार देते हैं। तीन से चार इंजेक्शन देने पड़ते हैं और फिर हम सीरियल एमआरआई करके देखते हैं। तो कई पेशेंट्स में हेड बच जाता है, कई पेशेंट्स में थोड़ा सा डिफॉर्म होता है और पेशेंट्स को हम बोलते हैं कि एक ही सर्जरी लगेगी, वो है टोटल हिप रिप्लेसमेंट, जब आप पेन नहीं टॉलरेट कर सको। तो कई पेशेंट्स उतावले हो जाते हैं, बोलते हैं नहीं हमको दर्द है, बट एक चीज़ याद रखनी चाहिए, ये यंग पेशेंट्स की बीमारी है, इसमें हिप रिप्लेसमेंट की जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये सिर्फ 20 साल लास्ट करेगा, फिर रिवीजन सर्जरी लगती है। तो हम पेशेंट को काउंसिल करते हैं, बोलते हैं जब भी पेनफुल एपिसोड्स हो तब बेड रेस्ट करो, पेन किलर्स लो थोड़े दिन और आहिस्ते आहिस्ते अपनी एक्टिविटीज़ बढ़ाओ। हिप मसल्स इसमें वीक होने लगती है क्योंकि पेशेंट की एक्टिविटी कम होती है। तो जिनको स्विमिंग पूल का एक्सेस है हम उनको बोलते हैं कि आप स्विमिंग पूल में जाके एक्सरसाइज करिए, walking in water, hip exercises, जहाँ हिप पे प्रेशर भी नहीं पड़ता और मसल स्ट्रांग हो जाती है। तो मैं पर्सनली तो अभी सर्जरी से दूर चला गया हूँ। हिप जब डैमेज हो जाता है तब हम हिप रिप्लेसमेंट करते हैं, लेकिन कोर डिकम्प्रेशन एक अच्छा प्रोसीजर है। आप अपने डॉक्टर से डिस्कस करिए कि ये आपके केस में अर्ली डिजीज में फ़ायदा देगा कि नहीं, और आप आपके डॉक्टर से सलाह करके डिसीजन ले सकते हो।
तो ये सेकंड एपिसोड भी कंप्लीट हुआ और ये टॉपिक भी कंप्लीट हुआ। तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। जल्दी मिलते हैं अगले एपिसोड के साथ। Thank you.